हेलो फ्रेंड्स लेटस साउथ मुवीज अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल क्रेजी फोर मुवीज को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल बटन को दबाईए ये बिल्कुल फ्री है वेल्कम फ्रेंड्स आप सबी का स्वागत है क्रेजी फोर मुवीज के रिव्यू सेग्मेंट में आज रात आठ बजे स्टार गोल पे टेली कास्ट हुआ दुरुवा का हिंदी डव वर्जिन जिसका फैन्स बेस अवरी से इंतिजार कर रहे थे धुरुवा रीमेक है 2015 की तमिल मुवी थाइनी अरुवन की जिसका हिंदी डव नाम है डवल अटेक टू आईए आपको बताते हैं कि ये मुवी डवल अटेक टू के कमपैरिसन में कैसी है और देते हैं आपको इस मुवी का रिव्यू धुरुवा 2016 की क्राइम थ्रिलर मुवी है जिसे डैरेक किया है सुरेंदर रेड़ी ने धुरुवा रीमेक है 2015 की तमिल मुवी थाइनी अरुवन की धुरुवा की कहानी दो किरदारों के इर्दगिर्द भूमती है एक है IPS धुरुवा यानि रामचरन तेजा और दूसरा है सिधार्थ अभिमन न्यू दोनों की इस जंग में आखिर में कौन जीतता है और कैसे धुरुवा लड़ता है इंडिया के सबसे बड़े मेडिकल माफिया से यही है इस मुवी की पूरी कहानी धुरुवा का स्क्रीन प्ले डबल अटेक टूस से काफी बहतर है फिल्म में हर किरदार को बहतरीन करीके से लिखा गया है इस मुवी की कहानी में कुछ चेंजिस किये गये हैं जो की काभिले तारीफ है और इस मुवी को और थ्रिलिंग बनाती है इस मुवी का एक और प्लस पॉइंट है वो है इसके डायलोक्स जो की काफी सॉलिड है अब बात करते हैं इस मुवी के कास्ट प्रफॉमेंस की राम चरन की एक्टिंग इस मूवी में काफी सॉलिड है उनकी एक्टिंग और डायलोग डिलीवरी दोनों ही फैंस का दिल जीत लेंगी बात करें अर्विन स्वामी की तो उन्होंने भी इस मूवी में कमाल का रोल किया है इस मूवी के काफी सिंस में राम चरन के होते हुए भी अर्विन स्वामी आपका ध्यान अपनी तरफ आकरशित कर लेंगे नबदिप को इस मूवी में कास्ट करने के लिए मैं डारेक्टर की तारिफ करना चाहूंगा उन्होंने भी इस मूवी में कमाल का रोल किया है रखूल पीर्ट सिंग ने भी अपना रोल काफी बहतरीन तरीके से निभाया है अब बात करते हैं इस मूवी की डबिंग की इस मूवी में राम चरन तेजा को आवाज दी है अजे देवगन ने और अर्विन स्वामी को आवाज दी है अर्बास खान ने बॉलिवूड एक्टर्स की मौजदगी इस मूवी को बड़ा तो बनाती है पर मेरे हिसाब से राम चरन तेजा को आवाज संकेत मात्रे की ही देनी चाहिए थी जो कि उन्हें रेगुलर हर मूवी में आवाज देते आये हैं और विलन अर्विन स्वामी को अजे देवगन की आवाज देनी चाहिए थी आप हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपकी क्या राय है इस मूवी के डबिंग के बारे में अब देते हैं इस मूवी का फाइनल वर्टी एक लाइन में कहा जाए तो धुरूवा एक अच्छी रिमेक है जिसे काफी समझदारी से फिल्माया गया है ये मूवी आपको डबल अटेक टू से अच्छी लगेगी मेरी तरफ से इस मूवी को फोर्ट स्टार्स सो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैलेंग को सस्क्लाइब कीजिए स्क्रेजी फॉर मूवीज